व्लादिमीर पुतिन की वो धमकी जिसमें वो कहते हैं कि अगर रूस नहीं रहेगा तो हमें इस ग्रह की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब अगर दुनिया में रूस नहीं होगा तो ये धरती भी खत्म हो जाएगी। ये सीधा संदेश था दुनिया के लिए कि अगर रूस पर हमला हुआ तो वो पूरी दुनिया को ही खत्म करने की ताकत रखते हैं। रूस और Ukraine आमने सामने हैं और Ukraine न्यूक्लियर ताकत भी नहीं है, लेकिन रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के एक आदेश से पूरी दुनिया की सांसें अटक गई हैं। दरअसल Ukraine के खिलाफ रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अपनी न्यूक्लियर डेटरेंट फोर्स को स्टैंड बाई पर रहने का आदेश दिया है। इससे अब Ukraine ही नहीं पूरे यूरोप पर परमाणु युद्ध का खतरा मंडराने लगा है। आसान शब्दों में किसी देश की न्यूक्लियर डेटरेंट फोर्स वो सेना है जो परमाणु हथियारों को लॉन्च करने और अपने खिलाफ हुए परमाणु खतरे को रोकता है। अब ऐसे में जब Ukraine परमाणु हथियारों में सक्षम नहीं है तो ऐसे में समझा जा सकता है कि रूस अपने न्यूक्लियर वॉरहेड को Ukraine के खिलाफ कभी भी इस्तेमाल कर सकता है। अब आसान भाषा में हम आपको हर वो पहलू समझाने का प्रयास करेंगे कि अगर एटॉमिक वॉर हुआ तो क्या होगा, और इसकी बहुत ज्यादा संभावनाएं अब नजर आने लगी हैं। आप सभी को 1945 में अमेरिका द्वारा गिराए गए परमाणु बमों का विध्वंस पता होगा, लेकिन ये उससे भी खतरनाक हो सकता है। सबसे पहले हिरोशिमा पर गिराया गया बम लिटिल बॉय, जो यूरेनियम से बना था, जबकि नागासाकी में गिराए गए बम जिसका नाम था फैटमैन, वो प्लूटोनियम से बना था। इन बमों की क्षमता सिर्फ 15 किलोटन थी, जबकि जो बम अब गिराए जाएंगे उनकी क्षमता कम से कम 100 किलोटन हो सकती है, जो हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए गए दोनों एटम बमों से कई गुना प्रलयंकारी साबित हो सकते हैं। रूस ने यह साफ कर दिया है कि उनके और Ukraine के बीच यदि कोई आया तो वो उसका ऐसा जवाब देंगे जो इतिहास में किसी ने उससे पहले नहीं देखा होगा। रशियन डेटरेंट फोर्स को अलर्ट पर रहने का आदेश दिए जाने के साथ ही पूरी दुनिया में एटमी हथियारों का खतरा बढ़ गया है और अब ये किसी भी दिन संभव हो सकता है। दरअसल रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने डेटरेंट फोर्स को अलर्ट मोड पर डालने के साथ ही ये भी जता दिया है कि वो सोवियत संघ का अपना सपना आगे बढ़ाकर ही दम लेंगे। इस बात की पुष्टि बेलारूस के नए कदम से होती है, जिसमें कीव इंडिपेंडेंट के हवाले से ये दावा किया गया है कि बेलारूस अपने नॉन न्यूक्लियर आर्म्स और युद्ध में शामिल न होने का इरादा बदल चुका है। दावा किया जा रहा है कि बेलारूस के प्रेसिडेंट अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने पुतिन को रशियन न्यूक्लियर मिसाइल बेलारूस में ही तैनात करने की सहमति दे दी है, जिससे Russia अब बेलारूस से ही अपने परमाणु हथियार Ukraine और यूरोपीय देशों पर लॉन्च कर सकता है।
और जो उसके खिलाफ Ukraine की सैन्य मदद करने के लिए आगे बढ़ने की जुर्रत करेंगे उनका हश्र बुरा हो सकता है। अगर ऐसा हुआ तो रूस सीधे बेलारूस से ही अपने परमाणु हथियार उन पर दाग सकता है। व्लादिमीर पुतिन ने साफ संकेत दिए हैं कि अगर अमेरिका और नाटो देश Ukraine की तरफ से उसके खिलाफ सैन्य अभियान में शामिल हुए तो उनका जवाब एटम बम से दिया जाएगा। डेटरेंट फोर्स का ये कॉन्सेप्ट दरअसल अमेरिका ने ही दिया था, जब सोवियत संघ और अमेरिका के बीच कड़ा तनाव था और अमेरिका ने ही परमाणु नियंत्रण सैन्य इकाई का गठन किया था, जिसे उसी तर्ज पर Russia ने भी उसी वक्त अपना लिया था। सोवियत संघ का अमेरिका से तनाव उस वक्त चरम सीमा पर दिखा था जब 1962 में अमेरिका ने टर्की में अपनी मिसाइल तैनात की और जवाब में Russia ने भी क्यूबा में अपनी बैलिस्टिक मिसाइल उसके खिलाफ तैनात कर दी थी। प्रसिद्ध अखबार डेली मेल की एक रिपोर्ट रशियन न्यूक्लियर वेपन्स की संख्या बताते हुए कहती है कि Russia के पास कुल 6257 न्यूक्लियर आर्सेनिक और तकरीबन 1650 न्यूक्लियर वॉरहेड यानी बम है। Ukraine के खिलाफ रूस ने अपनी कुछ न्यूक्लियर मिसाइल की तैनाती की है जो बेहद घातक परमाणु हथियारों को ढोने में भी सक्षम है। रूस की सबसे घातक nuclear intercontinental missile Sarmat RS-28 है, जिसका दूसरा नाम सैटन 2 भी है। वो इतनी घातक है कि इसमें 16 परमाणु बम एक साथ फिट किए जा सकते हैं, वो भी 550 किलो टन के, यानी हिरोशिमा और नागासाकी की तबाही से भी हजारों गुना बड़ी तबाही ये अकेली मिसाइल कर सकती है। ये मिसाइल 17,920 किलोमीटर के रेडियस में दुनिया के किसी भी शहर को निशाना बना सकती है। इसकी ताकत का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि 7,816 किलोमीटर की दूरी पर सिर्फ ये 30 मिनट में अपना सफर पूरा कर सकती है और गिरने के बाद पूरे अमेरिका को दुनिया के नक्शे से साफ कर सकती है। रूसी सेना के निशाने पर Ukraine की राजधानी कीव और खार्किव पहले लक्ष्य हैं। यदि रूस ने इन दो शहरों पर परमाणु बम गिराए तो दोनों महानगरों का सफाया हो जाएगा और उस हमले में कम से कम 60 लाख निर्दोष लोगों की मौत हो सकती है। रूस के न्यूक्लियर बम में सबसे पहले नाम आता है उसके सबसे खास एटम बम, जिसका नाम है जार। ये बम जापान में अमेरिका के गिराए हिरोशिमा और नागासाकी वाले दोनों बमों से लगभग 3333 गुना अधिक खतरनाक है। ये बम दुनिया के किसी भी शहर को मिट्टी में मिला सकता है। अगर पुतिन ने Ukraine की राजधानी कीव में या फिर खार्किव में इसे गिराया तो पूरा शहर खाक हो जाएगा। ऐसी ही एक परमाणु मिसाइल भी Russia के पास है, जिससे अमेरिका भी डरता है, क्योंकि उनके पास इस मिसाइल को रोक पाने की ताकत नहीं है और इसका नाम है किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल। ये ध्वनि की गति से 10 गुना तेज मिसाइल है। आवाज की गति से भी ये 10 गुना तेजी से चलती है। ये दुनिया के नक्शे पर मौजूद हर देश के तकरीबन हर शहर को निशाना बना सकती है। इसके अलावा रूस के परमाणु जंगी असले में 2S7 पियोन कैनन भी है, जो 40 किलोमीटर की दूसरी तरफ परमाणु गोले फेंक सकती है। ये तोप दुनिया की सबसे महाविनाशक तोप कही जाती है। इसके अलावा बेरोगोरोड सबमरीन भी Russia की न्यूक्लियर सबमरीन है, जो ये दुनिया की सबसे बड़ी सबमरीन मानी जाती है। ये सबमरीन खुद एक दूसरी सबमरीन को अपने अंदर ले जा सकती है। 6 पोसाइडन टारपीडो से लैस ये सबमरीन पूरे शहर को नेस्तानाबूद कर पाने में सक्षम है। रक्षा मंत्रालय के एक बयान में कहा गया है कि रणनीतिक मिसाइल बलों की इकाई ने पूर्वी साइबेरिया के इरकुत्स्क प्रांत के जंगलों में इंटरकॉन्टिनेंटल विध्वंसक मिसाइल लॉन्चर तैनात कर दिए हैं। पता चला है कि Russia ने अपने न्यूक्लियर वॉरहेड नीदरलैंड के वोल्कर एयरबेस, जर्मनी के बुचेल एयरबेस, बेल्जियम के कीनियन बॉर्गेल, इटली के गेटहो और एवियानो एयरबेस के साथ टर्की के इंसिरलिक एयरबेस पर ये न्यूक्लियर आर्सेनल मौजूद किए हैं। जहां तक Russia का सवाल है तो रूस ने भी अपनी न्यूक्लियर साइट्स को एक्टिव कर दिया है। जैसा कि अमेरिका को डर है कि कहीं Russia Ukraine पर अपना एटम बम, जिसका नाम जार है, वो न गिरा दे। अगर ऐसा हुआ तो Ukraine धरती के नक्शे से गायब हो सकता है और मानवता का बहुत बड़ा विनाश होगा। पूरी दुनिया को अब पुतिन पर आशंका बढ़ गई है, क्योंकि पहले लोग समझते थे कि पुतिन क्राइमिया से युद्ध ही नहीं करेंगे, लेकिन उन्होंने क्राइमिया से युद्ध भी किया और उसे कब्जा भी लिया। उनके बारे में ये भी सोचा जाता रहा है कि वो डोनबास की लड़ाई नहीं करेंगे, पर उन्होंने ये भी करके दिखाया। लोग ये भी सोचते रहे हैं कि वो Ukraine को धमकी देंगे लेकिन वो उससे लड़ाई नहीं करेंगे, पर इसके विपरीत उन्होंने Ukraine से युद्ध शुरू किया। अब वो दुनिया को परमाणु हमले के संकेत दे रहे हैं, तो अब भी व्लादिमीर पुतिन को नजरअंदाज नहीं किया जाना चाहिए।